नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका yash sharma fitness पर, इंडिया का स्ट्रॉन्गेस्ट यूट्यूब चैनल। यहाँ मैं आपको सिर्फ फिजिकली फिट नहीं बनाना चाहता, मेरा गोल है कि मैं आपकी पर्सनालिटी, आपके कॉन्फिडेंस लेवल को भी स्ट्रॉन्ग बनाऊं। और मेरे हिसाब से एक military haircut आपकी पर्सनालिटी को एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और हार्डकोर लुक देता है। तो अगर आप एक न्यू व्यूअर है तो पहले उस सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को हिट करें ताकि हम कनेक्टेड रह सके।
I wanna see the light.
कुछ समय पहले मेरे बाल लंबे थे, मैं अच्छा दिखता था, पर मेरे लुक में वो बहुत हार्ड वाली बात नहीं थी। ये haircut देखने में जितना आसान है उतना है नहीं। ज़्यादातर नाई आपके बाल चारों तरफ से सिर्फ छोटे कर देंगे और फिर आप कुछ इस तरह दिखेंगे। आज मैं आपको बताऊंगा क्या है सही तरीका एक हार्डकोर military haircut कराने का। और इस वीडियो की खास बात यह है कि मैं आपको लेके किसी फैंसी सैलून में नहीं जाने वाला, मैं एक लोकल नाई के पास जाऊंगा जो कि हर किसी के घर के पास मौजूद होता है। सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपको अपनी फेड की कितनी लेंथ रखनी है। ये जो आप मेरे बाल देख सकते हो साइड से एकदम छोटे छोटे हो रखे हैं, इसे फेड कहते हैं। तो आप अपना फेड काफी ऊपर तक रख सकते हो, जैसे कि जॉन सीना के बाल है, या आप मेरे जैसे रख सकते हो। मैं रिकमेंड करता हूं कि जहां से आपका सर गोल होना शुरू होता है, जैसा कि मेरा सर यहां से गोल हो रहा है, तो इसकी दो उंगली नीचे आप कैंची या मशीन से एक लाइन लगवा लीजिए अपने बालों के चारों तरफ, और उसके नीचे का हिस्सा आप फेड करा लीजिए। फेड कराने के लिए आप जीरो या एक नंबर की मशीन लगवा सकते हैं। मैंने जीरो करा रखा है। स्टेप नंबर टू, फेड कराने के बाद जो इसके ऊपर के बाल है उसे आप खाली छोटे मत करा लीजिए, नहीं तो आपके बाल साइड से कांटों की तरह खड़े हो जाएंगे। आपको नाई को बोलना है कि वो इसे नीचे वाले बालों के साथ मर्ज करा दे। इसे लोकल लैंग्वेज में कहते हैं स्लोप बनाना। तो मेरे नीचे के जो बाल है वो जीरो नंबर पर फेड हो चुके हैं, उसके ऊपर के बाल उससे थोड़े लंबे हैं, पर ये दोनों हिस्से अच्छे से मिल चुके हैं। जो टॉप हेड के आपके बाल है उसे आपको बस छोटा कराना है, उनकी लंबाई आप अपने मुताबिक चुन सकते हैं। मैंने इनकी लंबाई सिर्फ आधा इंच रखी है। आखिर में आपको अपने आगे के बाल सेट कराने हैं। इन्हें आप एकदम छोटे छोटे करा सकते हैं, जिससे आपकी जो नेचुरल हेयर लाइन है वो उभर के आएगी। जैसा कि आप मेरे इस लुक में देख सकते हो, मेरे आगे के बालों में एक वी बन रहा है जो कि मेरी नेचुरल हेयर लाइन है। पर इस बार मैंने अपने आगे के बाल थोड़े से लंबे छोड़े हैं ताकि मैं उन्हें एक स्ट्रेट लुक दे सकूं।
पर्सनली मुझे ये वाला लुक ज़्यादा पसंद आया। सो गाइस, ये है सही तरीका पचास रुपए में एक हार्डकोर military haircut कराने का। इस हेयर स्टाइल की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसे सेट करने के लिए आपको एक भी सेकंड लगाने की ज़रूरत नहीं है और ये फॉर्मल्स और कैजुअल्स दोनों ही लुक के साथ बहुत हार्ड लगता है। जिन लोगों का फेस पतला है उन पर यह हेयर स्टाइल ज़्यादा जचता है। अगर आपका फेस चबी है जैसा मेरा साल की शुरुआत में था तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा इस हेयर स्टाइल के लिए। इस हेयर स्टाइल का मुझे पर्सनली बहुत फ़ायदा हुआ है। मैं हफ्ते में सात दिन काम करता हूं, मेरा एक भी दिन ऑफ नहीं होता है। तो कभी थक हार के जब मैं शीशे में देखता हूं तो मुझे अंदर से फील आती है कि भाई तू एक बीस्ट है और सह सकता है, वापस काम पे लग जा। सो गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। इसे लाइक करें और शेयर करें अपने भाई लोग के साथ। ये हेयर स्टाइल ट्राई कीजिए और इंस्टाग्राम पे मुझे अपनी स्टोरीज में जरूर टैग करना। यूजर आईडी है अल्फा yash. अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे और लाइफस्टाइल वीडियोस बनाऊं तो कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दें। मिलते हैं अगली बार। Till then keep lifting, peace.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time.